हेलो एवरीवन आज हम बनाने जा रहे हैं corn and peas homemade Subway इसके लिए हमें चाहिए corns peas cucumber onion different capsicums tomatoes and कुछ सॉसेज सबसे पहले हम कॉर्न्स और पीस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी पीस बॉईल करके रखे हुए थे, उसको मिक्स कर लिया और थोड़ी सी मेयोनीज डाल दी है और इसका एक थिक पेस्ट बना लेंगे। और इसमें सिर्फ़ नमक और काली मिर्ची डालनी है स्वाद अनुसार। उसके बाद हम फुट लॉन्ग एक ब्रेड ले लेंगे, ये किसी भी ग्रॉसरी स्टोर में इजीली अवेलेबल है। मैंने यहाँ पे गार्लिक ब्रेड लिया है और इसको दो पीसेस में डिवाइड कर देंगे ताकि सिक्स इंच के दो सब तैयार हो जाएँ मेरे। फिर इसको मैं सेंटर में से काटूँगी और इक्वली डिवाइड कर दूँगी ताकि प्रॉपरली स्टफिंग हो सके इसकी। उसके बाद मैं चीज़ लगाऊँगी, इसमें मैंने अमूल का चीज़ यूज़ किया, आप कोई भी कर सकते हैं। चीज़ को मैं डिवाइड करूँगी दो पार्ट्स में और इसको इस तरह स्प्रेड करूँगी ब्रेड की लेंथ पे कि पूरी इसकी लेंथ कवर हो जाए। उसके बाद माइक्रोवेव करूँगी ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए ताकि चीज़ पिघल जाए। मीन वाइल जो दूसरा सब था, उसके साथ भी सेम प्रोसीजर करना है, सेम तरीके से काट के चीज़ रोस्ट करना है उसको भी। हम माइक्रोवेव से ब्रेड निकालेंगे चीज़ रोस्ट को और उसको हम स्टफिंग करनी स्टार्ट करेंगे जो हमने मिक्सचर प्रिपेयर किया था। इसको इवनली स्प्रेड कर देंगे और एक थिक लेयर स्टफिंग की ऐड कर लेंगे। उसके बाद हम बाकी की वेजिटेबल्स डालेंगे, कुकुम्बर, टमेटो एंड प्याज, जितनी जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए और कैप्सिकम भी। जितना आपको अच्छा लगता है उतनी उतनी क्वांटिटी में आप वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। उसके बाद हम सॉसेज डालनी स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हरीसा सॉस डालेंगे। ये बहुत ही अच्छी सॉस है। इसके डालने के बाद आपको और सॉसेज डालने की इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये एक फ्लेवर ऐसा है जो आपको बहुत सारे फ्लेवर्स देता है एक साथ। उसके बाद चिली गार्लिक सॉस डालेंगे थोड़ी सी, थोड़ा गार्लिक फ्लेवर आए, थोड़ा टैंगी फ्लेवर आए उसके लिए। उसके बाद चिली ऑर्गेनो सॉस डालेंगे। जितनी क्वांटिटी आपको पसंद है उस हिसाब से आप क्वांटिटी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद थोड़े से ऑर्गेनोस डालेंगे ताकि एक अच्छा फ्लेवर आए। देखिए दोस्तों, हमारा home made corn and peas veggie sub ready है। ये हेल्दी है, न्यूट्रिशियस है और चीप एंड बेस्ट तो है ही, घर पे बना हुआ है। आजकल की जो सिचुएशन चल रही है उस हिसाब से आप घर बैठे बैठे सबवे का मज़ा ले सकते हैं।